कुछ नौल यूफेंट्स कैसे यहां सब आई हो बहुत अच्छ होंगे आएंट सीवा कोशी करने आज मैं कराने चाने में आपको इंकम टेक्स के अन्सोल्ड क्वेश्चन राइट चक्तर नम्र 16 ही स्टी महरत्रा वाली बूक से राइट को आप उपन कर लीजिए कैसे हम सोल करेंगे आज आप देखने के बाद अगर अच्छा लगे तो आप मेरा पोर्स बाई कर सकते हैं के लिए बहुत अच्छा मुका है कि आप लोगदां को लगने वाला इस मुके में अपने इंकम एक्सी नमबर कम मत करिए कि ना इस है वोग जल आप तो उसके लिए पाय कर लीजिए मेरा को और पहले आप प्रश्ण को समझें कैसे हम करते हैं यहां पर नीचे प्रटिकुलर्स इंकम ने रखी कि कहां कहां से इसको मिल रहा है सबसे पहला कोईं कह रहा है शह गाति ता सालरी ओं फुपीन थौजन पर मूंद उसको सालरी पी नहीं है सालरी किसके पी नहीं है in Delhi at 6000 per annum उसके employer ने 6000 per annum की साथ से उसको क्या पोवाइड किया एक unfinished accommodation पोवाइड किया in Delhi at 6000 per annum the fair rent of which is 30,000 per annum और उसका fair rent 30,000 per annum है उसके मारे क्या कह रहा है her investment worth 10% Rajasthan Government loan 10% 50,000 का 10% 5,000 और जाएगा 10% Government loan 24,000 का 10% 2400 and 60,000 in 10% fixed deposit account in bank for 5 years so 60,000 Ft का अगया 60,000 का 10% 6000 आगे को कहरा question में she own a house which are being left at 2,000 per month but its fair rent is 2,250 per month municipal tax के रखा है 3,000 पोवाइड by her she spent 100 of collection of rent and paid 3,000 as in personal look यह question आप पढ़ दीजिए she earned a profit 1,500,000 from speculation business so she received 900,000 as an interest on capital investment board Shri Mati Mano Rama Devi claim that last year tariff over speculation losses of 4,000 be allowed to be set up this year and compute Shri Mati Mano Rama Devi's total income for the assessment year देखो पूरा question हमने पढ़ लिया और अब हम एक-एक concept को लेका चलते हैं कि हमने देखी salary income यहाँ पर है house property income यहाँ पर है speculation business income यहाँ पर है और एक बात हो income from other source income यहाँ पर आपका सबसे पहले क्या आता है आपका income from salary यहाँ उसके बाद दूसरे में पर income from house property आता है तीसरे नमबर पर PGPP income आती है और fourth number पर आपकी income from capital gain आता है और fifth number पर आपका income from other source आता है आप लेस करते हों deduction under section 80C to 80U फिर आपकी total income आता है अब नहां पर हमारे सामने इस question में salary income हमारे सामने है house property income हमारे सामने है speculation business PGPP की हमारे सामने है और income from other source यहाँ की नहीं है तो एक एक कॉम सार अब हमें सबज में आ गया कि वर्षुल में क्या है और क्या मेरी खाला राइट तो अब सबसे पहले salary वालों पे चलते राइट तो एक बाद में रहे से बत्यूं जल्दी से देखिए salary वाला first point थाना तो first point में हम क्या रहतेंगे पहले हम क्या देखिए computation computation of total income किसकी दे रखे ये श्रीबती मनो रावा देंगी खेला यह मैं short form देंगी वह अपकिन और बुखे लिख देला computation of total income रावा देखिए assessment यह कौन सा है for the assessment year 2021 okay सबसे पहले हम क्या ली खेंगे income from salary salary किन तो निकाले salary साथ के साथ no down करते जाना है कि इपना बढ़ा नी कि आपना पूरा question आ जाएगा no down करते जाना salary क्या है आपकी 15,000 15,000 into 12 15,000 into 12 15,000 into 12 1,80,000 कितना आ गया 1,80,000 अब आगे बोना employer provided unfurnished accommodation तो अब हम इसमें क्या करने वाले है वह accommodation वाला value of concession rent हम इसमें जोडने वाले है right यह 6,000 per annum यह दे रहा है यह तो इसकी पोकेट से जा रहा है उसको benefit इतना मिला unfurnished house काम करेंगे unfurnished house का निकालते हैं जो आपका basic salary होता basic salary और जो under the terms of employment percentage of fixed commission वाला given होता है उन तीनों चीज़ों को add करने के बाल 15% देते है 15% लोग 1,000,000 यहां पर सिर्फ salary given है 15% अगर आप करोगे तो यह आजाएगा 27,000 right 27,000 इसमें से आप 6,000 पे कर रहे हो तो यह आजाएगा 21,000 जो के आपके निए फाइदा होगे 21,000 यह आप जोडने के बाद कितना आजाएगा 21,000 जोडने के बाद यह आजाएगा आपका tool है 1,000 यहां तक आपका आगया income from salary लेकिन आपको पता है income from salary में under section 61 आपको standard deduction देते है सो यहां पर आप minus करोगे less standard deduction कितनी 50,000 तो 50,000 की जैसे minus करोगे कितना आगया 21,000 minus 50,000 that means 1,51,000 यह आपकी आजाएगी आपकी income from salary सो यहां जब no down करो फिर में yes करो फिर next तूछने वाले करो ठीक है बात स्मुझ नहीं पहले क्या है आपके सामने salary गिवन की जाटी का salary 15,000 पर मन्त आपने 15,000 इंटो में 12 क्या बल्ले 15,000 आगई यहां पर बात स्मुझ नहीं उसके बाद value यहां rent free accommodation जो मिलना उसकी value आप दालते हो अगर extra है तो 6,000 आप pay करने हो लेकिन actual में आपको benefit मिलना 27,000 का कैसे निकाला 18,000 का 15% करा यह आपके 27,000 6,000 minus कर दे 21,000 का को benefit मिलना है जिसके आपको ठेकते ना पड़े 21,000 ही आपको 2,000 आगया minus आपको standard reduction करनी होती है 16,1 पे यह आपने salary वाले chapter में फर्स semester में अच्छे से पढ़ लिया होगा नहीं पढ़ा तो एक concept और याद रखो जितने भी question आप solve कर रहे हो जो भी concept उसमें आ रहा है note down line लगा के notebook में note down करते जाओ के आपको जो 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 topic आपके हाँ रहे right so आप next second point फोर करते है उस के लिए में erase कर लगा तू आपके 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 प्रपर्टिं के सबसे पहले हम देखने वाले है कि she owned a house which had been like at 2000 per month but a fair rent is 2250 2250 into 12 is equal to 27.000 तने इस सुरह में हाँ house property की income कैसे निवारते है धिहां से सुरह 2 से कंदे नकटा हुँ अगर आपके सामने गिवन ओ fair rent आपके सामने गिवन हो municipal value, आपके सामने गिवन हो actual rent, आपके सामने गिवन हो standard, यह चार चीज़ें आपके सामने गिवन हो for example, सबसे पहले fair rent का मैं municipal value के साथ compare करोगे, whichever is higher आप उठा लोगे, फिर उस higher value का compare करोगे, वह standard गिवन हो तो, और which average is lower, लेगे, अब जो यह lower आएगे, आपके expected rent आजाएगा, और इसका compare करोगे actual rent के साथ, और which average is higher, आपका last में अंसर आजाएगे, gross annual value, is it clear, यहां तब बात समझ में आई, तो यहां पर question में हमारे सामने actual rent गिवन होगे, तो 2000 पर मैं, actual rent क्या था, 2000 पर मैं, that means 14,000, और आपका जो fair rent था, fair rent, वो question में given था 2250, इन तो में 12 पर होगे तो यह आईगा, 27,000, अब मुझे एक बार बताओ, जादा आपका यह है या यह है, और हमें विचार इस higher लेना है, तो यहां पर हम क्या लेगे 27,000, तो यहां पर question में हमने लेगी gross annual value, income from house property की gross annual value लेगी 27,000, विजिप किया यहां जब बात समझ में आई, अब हमने आगे क्या दे रखा है, क्या कोई, municipal tax को गया pay कर रखा गया, municipal tax of 3,000 वो पेड बात सुनू, अगर municipal tax, owner ने pay किया गया है, तीने ने pay किया है, उन्दा behalf of owner और वो paid basis है, तो आपको deduction बिलती है, तो यहां पर आप minus करोगे, municipal tax किकने हजार रुपे, 3,000 रुपी तो यह आगे आपकर 24,000 राइट, उसके बाद कुछ की मलब है, फिर यह गरश्रिस्पेंट, अंडर और क्लेक्शन ओप्रेंट पे 3,000 इंट्रस करोगे, of renewing the house, 3,000 ठीक है, तो यह बात में 3,000 इंट्रस से यह भी minus होगा, यह आपकी annual value आजाएगी, अब आप less करोगे, इसमें 30% of annual value जो कि आपकी standard deduction होती है, my dear friends, standard deduction आपकी expenses related होती है, जो repair आप पर आ रहे हो, मानों white force को तरा रहे हो, या कुछ भी आप पर आ रहे हो, तो अलग से आपने ground rank जाओ, अलग से आपने जैसे इन्होंने score पे collection वाला rank की rank को collector करो score पे लगे, यह वालत की minus नहीं होगे, direct 24,000 का 20% करोगे, तो इबार करके बताओ, कितना आएगा, 24,000 में 30% करोगे, तो 7200, यह minus हो जाएगा, और उसके बाद less होगा, इसमें आपकी, वो, क्या होता है, यह की चलिया हुआ है, interest on low, 3000, यह minus होगे, तो जल्दी से बताओ, कितना आजाएगा आपका, यह दोनों आगे आपके 10,200, minus करो 24,000 से, 24,000 से minus करो 10, 10,200, तो यह आजाएगा आपका 13,800, 13,800 आपके income from house property की income आगे, यहां तक समझ में आया, बिल्कुल clear हुआ, आगे क्या कहरा है, आगे हमारी, जो income है, वो एक तो speculation business वाली रहे गई, और income from other source रहे गई, को भी जल्दी से करोगे, आगे question है, एक सेक्रिन कूंज जूम करे दो, आगे है, आगे है, शी आजाएगा profit, 1,500,000 from speculation business, income from profit and gain of business and protection, दिखलोगे यह बात लिया, दिखलो, इखलोगे है, दिखलोगे है, बेरे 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 बुद अच्छी बच्छी है, आगे हम कितना, speculation business रहे कितना profit मिल रहे है, 1,500,000, और एक हमारा growth forward lows है, speculation business से है, और वो कितना है, 4,000 है, यह growth forward lows भी क्योंगे, speculation business से है, यह 4,000 के आप minus कर दोगे, तो देखो कितना रहे है, 6,46, 1,46,000, यह आपकी जागी, 1,46,000 आपकी जागी, यह आपकी business की income आगी, बात मिल भाई, अब last रहे है आपका, income flow, other source, क्या रहे है, income from other source, देखो other source की income कहा भाई ही, other source की income fixed deposit वाली थी, राजस्तान, government loan वाली थी, तीनों में तो 10% हमने तो करें तो भी, 60 का 10%, 6,000, अच्छा, 50 का 10%, 5,000, और 24,000 का 10%, 2400, देखे कितना आगे total, चाह, पाच, जारा, बाद दो, ग्याणा भाद तेरा, 13,400, पे, 13,400, पे आगी आगी, आपकी speculation business का, तो रहे क्या बोली मैं, income from other source की income, चीख है, 13,400 पे आगी, एक लाख च्छारी हजार आगी, आपकी बिसनेस इंकम 1,51,000 आपकी salary की ID और उसकी इतनी ID 146 सागी house property की तेरा एक सेट तेरा वाजार आट सेट तो यह टोटल करों फो टापट चार हो टोटल कर आपकी GDIT की तर आजाएगी 1,51,000 प्लस 13,800 प्लस 146,000 और 13,400 तोटल आजाएगी आपकी GDI 3,24,200 3,24,200 यह आपकी gross total income आजाएगी और आप less कर होगे इसमें से एक deduction point है तो आपकी total income 3,24,200 आपकी तो बहुत ही असान question प्राइसी तरीके से आपके और भी question आएगे और अगर आपकी command अच्छी बन के ना को आपको 95 समी मतब 18 से 75 से कम नमबर नहीं आएगे अगर आपकी महारत अच्छी से लापर होगे तो उसके लिए आप मेरा online course buy कर सकते हैं नीचे देने नमबर पर आप call या message कर सकते आपके पैट किर के अगर